भारतीय गेंदबाजों ने एक बार फिर भारतीय टीम को हारा हुआ मैच जिताया। भारतीय युवा टीम ने कंगारुओं को चार एक से धूल चटाया। तो ये जो भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच पांच मैचों की टी ट्वेंटी श्रृंखला हो रही थी वो समाप्त हो गई है और भारतीय टीम ने इस श्रृंखला पर अपना कब्जा जमा लिया और धमाकेदार तरीके से उन्होंने इस श्रृंखला में जीत अर्जित की है। चार एक के अंतर से उन्होंने कंगारुओं को धूल चटाया है, नेस्ते नाबूद कर दिया इस श्रृंखला में और पूरी तरीके से धाराशायी कर दिया। अगर हम पांचवें मुकाबले की बात करें तो यहां पर जो बेंगलुरु में यह मुकाबला खेला जा रहा था तो बहुत ही अनकन्वेंशनल पिच यहां की रही, काफी टर्न हो रहा था, बाउंस था इस पिच पर, फंसकर गेंद आ रही थी और यहां पर गेंदबाजी करना काफी ही आसान था आज के मुकाबले में। तो जब भारतीय टीम ने एक बार स्कोर बोर्ड पे 160 रन बना दिया था तो ऐसा लग रहा था कि एक पार स्कोर यहां पर भारतीय बल्लेबाजों ने बना दिया। जो Shreyas Iyer की शानदार पारी रही उसके बदौलत यहां तक भारतीय टीम पहुंच पाई थी। लेकिन तब भी भारतीय गेंदबाजों के ऊपर काफी जिम्मेदारियां थी क्योंकि यहां के डायमेंशंस काफी छोटे होते हैं, आसानी से अगर बॉल बल्ले पे आ गई तो बाउंड्रीज क्लियर हो जाती हैं और वही हुआ। ऑस्ट्रेलियन टीम लगभग मुकाबले में एकदम आगे आ गई थी। मैथ्यू वेड हालांकि अकेले जरूर पड़ गए थे लेकिन उन्होंने अंतिम आ, कुछ क्षणों में पूरी तरीके से मुकाबला ऑस्ट्रेलिया के फेवर में कर दिया था। उसके बावजूद Arshdeep Singh का वो अंतिम ओवर यादगार ओवर रहा और इस युवा टीम ने हर बार दिखाया है कि वो पीछे रहकर आगे आना जानते हैं, गिरकर उठना जानते हैं, हार कर जीतना जानते हैं और सबसे खास बात कि विपरीत परिस्थितियों में लड़ना जानते हैं। ये इस भारतीय युवा टीम का कह सकते हैं एक तरीके से ट्रेडमार्क रहा है इस श्रृंखला में और हर बार जब भी वो इस श्रृंखला में पीछे रहे हैं वो किसी न किसी तरीके से आगे आ ही गए और मुकाबले को भी अपने नाम कर लिए हैं। सिर्फ और सिर्फ एक मुकाबला हारा हुआ है। अगर आप हर एक मुकाबले को उठाएंगे, चाहे पहला मुकाबला वहां पर भारतीय गेंदबाजों की खूब खूब पिटाई हुई तो बल्लेबाजों ने उनको आगे कराया मुकाबले में, फिर दूसरे मुकाबले में एक बार फिर बल्लेबाजों ने जीत अर्जित कराई, तीसरे मुकाबले में जरूर वहां पर मैक्सवेल की शानदार पारी आई, लेकिन चौथे मुकाबले में गेंदबाजों ने भारतीय टीम की वापसी कराई और पांचवें में एक बार फिर से गेंदबाजों ने शानदार बेमिसाल गेंदबाजी करके भारतीय टीम को छह रनों से जीत अर्जित करा दी है। Arshdeep Singh का यह यादगार ओवर काफी सराहनीय रहा, लेकिन उससे पहले ही Ravi Bishnoi, Axar Patel, Mukesh Kumar ने काफी अच्छा वर्क किया था, जिसके कारण ऑस्ट्रेलियन टीम बीच में बुरी तरीके से फंस गई थी और अंत में वेड की उस तूफानी पारी के बदौलत ऑस्ट्रेलियन टीम मुकाबले में भी आगे आई, लेकिन Arshdeep Singh ने इंश्योर किया कि यह मुकाबला भारतीय टीम के ही नाम रहे और जो शुरू लास्ट की छह गेंदें थी उसने दिखाया कि इस भारतीय टीम में क्या स्पिरिट है। अगर हम स्कोर कार्ड पे नजर डालें इस सेकेंड इनिंग के तो यहां पर हेड ने अट्ठाईस, बेन मैकडरमॉट ने चौवन, उनके अलावा मैथ्यू शॉर्ट ने सोलह, तो वेड की तूफानी पारी रही बाईस रनों की, जिसने पूरी तरीके से मुकाबला ऑस्ट्रेलिया के फेवर में कर दिया था। लेकिन Arshdeep Singh का वो लास्ट ओवर भारतीय टीम को मुकाबला जीता ले गया, जहां पे मात्र तीन रन उन्होंने दिए थे। अर्शदीप ने चार ओवर में चालीस पे दो, Mukesh Kumar के नाम तीन विकेट रहा, बिश्नोई के नाम दो, तो अक्षर के नाम चार ओवर में मात्र चौदह रन देकर एक विकेट रहा। तो ये पूरा इस मुकाबले का सूरत हाल और भारतीय युवा टीम ने यहां पर कंगारू टीम को नेस्ते नाबूद कर दिया, धाराशाही कर दिया और चारों खाने चित्त कर दिया। तो आज के अपने इस रिपोर्ट में बस इतना ही। आप सभी अपना ध्यान दें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।